हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं? हम देखने वाले हैं हिस्ट्री का एक टॉपिक जो आपका आधुनिक भारत है, उसका हम एक टॉपिक देखने वाले हैं। वो कौन सा है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। अगर आप UPPCS, UPSC, RO/ARO, BEO इन सब की प्रिपरेशन कर रहे हैं या BPSC, MP, MPPCS इन सब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वाला टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। हिस्ट्री तो आपको पूरी ही पढ़नी होती है, देखिए, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसको प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहते हैं, या हम उसको सैनिक विद्रोह भी कह सकते हैं, या हम उसको राष्ट्रीय विद्रोह भी कह सकते हैं। ये पांच मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि फिफ्थ चैप्टर था मेरी बुक में, ठीक है। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, हम इसमें देखेंगे उसकी पृष्ठभूमि और देखेंगे हम स्रोत, स्वरूप कैसा था उसका, उसके कारण क्या-क्या थे जिसकी वजह से अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, ठीक है। हम देखेंगे विस्तार, परिणाम, सफलता या असफलता क्या रही उसके, ठीक है। तो हम देखेंगे जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी तो उसका स्वरूप कैसा था, जैसे सैनिक विद्रोह कह सकते हैं, राष्ट्रीय विद्रोह या स्वतंत्रता संग्राम हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। साम्राज्यवादी विचारधारा के इतिहासकार कौन-कौन से थे? सर जॉन लॉरेंस और सर जॉन सीले, ये आपको याद रखना है। तो sir John Lawrence, sir John Seeley, Trevelyan, Holmes, इसे केवल सैनिक विद्रोह कहते हैं। यह आपका एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि सैनिक विद्रोह किस किस इतिहासकार ने इसको कहा है। चार आपको ऑप्शन दे देंगे और उनमें से एक गलत और तीन सही दे देंगे, इस तरह आपको दे सकते हैं। तो कुछ भारतीय इतिहासकार, जैसे अगर हम बात करते हैं सर सैयद अहमद खान, दुर्गादास, उसने इसको सैनिक विद्रोह कहा है, उन्होंने भी सैनिक विद्रोह ही माना है। अगर हम सर सैयद अहमद खान की एक बुक की बात करते हैं तो उनकी एक बुक का नाम क्या है? उनकी एक बुक का नाम है असबाब ए बगावत हिंद, ठीक है ना, असबाब ए बगावत हिंद। तो आपको बुक का नाम याद रखना है। राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा किसने दी थी? अशोक मेहता ने दी थी, ये भी आपको याद रखना है। कुछ अंग्रेजों ने भी इसको राष्ट्रीय विद्रोह कहा, कुछ अंग्रेजों ने भी कहा राष्ट्रीय विद्रोह। अब कौन सा अंग्रेज था जो, आ, जो सबसे महत्वपूर्ण नाम है वो आ जाता है बेंजामिन डिजराइल का। इंग्लैंड का एक रूढ़िवादी नेता है ये बेंजामिन डिजराइल, ठीक है। इसने जो बेंजामिन डिजराइल ने राष्ट्रीय विद्रोह कहा, कहाँ कहा था? हाउस ऑफ कॉमन में कहा था इसको, ठीक है ना। हाउस ऑफ कॉमन में इसको उसने क्या कहा? राष्ट्रीय विद्रोह कहा। वी डी सावरकर ने इसे स्वतंत्रता संग्राम के साथ, वी डी सावरकर ने अगर हम बात करें स्वतंत्रता संग्राम के साथ साथ सुनियोजित और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहा है। वी डी सावरकर का नाम अगर हम बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विनायक दामोदर सावरकर जिनका पूरा नाम है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। अगर हम बात करते हैं वी डी सावर, सावरकर की, तो इनकी एक जो है, इनकी एक किताब है। किताब का नाम क्या है? The Indian war of independence, ये वाली। 1906 में इन्होंने लिखी थी। किताब का नाम आपको याद होना चाहिए, ये पूछा गया है, the Indian war of independence. Marathi में लिखी थी, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अट्ठारह सौ सत्तावन लिखा हुआ है इस बुक में, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। इसको प्रकाशन से पूर्व ही क्या कर दिया गया था? प्रतिबंधित कर दिया गया था इसको। हिंदी में जो उसका संस्करण है अट्ठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर के नाम से है। इंग्लिश में क्या है? The Indian war of independence. अगर हिंदी में कहें तो अट्ठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर। यह पुस्तक जो है हॉलैंड में प्रकाशित हुई चोरी से छुप के, क्योंकि इसका विरोध हुआ था। लाला हरदयाल ने इसका अंग्रेजी अनुवाद जो है द्वितीय किया था। भगत सिंह ने इसका थर्ड एडिशन लाई और सुभाष चंद्र बोस इसका फोर्थ एडिशन लाए। तो इतना आपको पता होना चाहिए इस बुक के बारे में। वी डी सावरकर ने यह बुक लिखी है। बात करते हैं सर सैयद अहमद खान की, ठीक है। तो उन्होंने लिखी है असबाब बगावत हिंद, इसमें इन्होंने सैनिक विद्रोह लिखा है। अशोक मेहता की बुक है अ ग्रेट लिबेरियन, राष्ट्रीय विद्रोह के बारे में लिखा है इन्होंने। आर सी मजूमदार की बात करें, सिपाही म्यूटनी अ रिवॉल्ट ऑफ अट्ठारह सौ अट्ठावन, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सिपाही म्यूटिनी अ रिवॉल्ट ऑफ अट्ठारह सौ अट्ठावन किसकी बुक है? तो आर सी मजूमदार की आपको याद रखना है, उन्नीस सौ सत्तावन में लिखी गई थी। एस एन सैन ने क्या लिखी है? Eighteen fifty seven, eighteen fifty seven मतलब अट्ठारह सौ सत्तावन, अट्ठारह सौ सत्तावन की, अट्ठारह सौ सत्तावन नहीं आएगा बुक का नाम, आएगा एटीन फिफ्टी सेवन, उन्नीस सौ साठ में लिखी थी, सरकारी किताब थी, ठीक है ना। धार्मिक विद्रोह से शुरू और एक स्वतंत्रता संग्राम में बना, इस बुक में बताया गया है कि ये धार्मिक विद्रोह से तो शुरू हुआ था अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति और एक बाद में एक स्वतंत्रता संग्राम बन गया। तो आपको ये बुक के नाम किस किस ने दिए है इतिहासकार ने, वो आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। इस नोट्स में जितना इंपॉर्टेंट है मैं आपको वही बताऊंगी। अब कुछ बात कर लेते हैं हम कथन की, ठीक है, कौन सा कथन किसने कहा। जैसे अगर हम देखें तो जो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी, इसको कहा था कि यह एक हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र था। तो ये किसने कहा? ये टेलर आउटरम ने कहा है, टेलर ने भी कहा और आउटरम ने भी। बर्बरता और सभ्यता के मध्य एक संघर्ष था, यह होम्स ने कहा है। धर्मांतर का ईसाइयों के खिलाफ युद्ध था, यह वाक्य किसने कहा? यह रीज ने कहा है। सुनियोजित भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, यह किसने कहा? वी डी सावरकर ने कहा। अब अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसका प्रतीक क्या था? तो कमल और रोटी इसका प्रतीक था, आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं ब्रिटेन के जो पीएम थे अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वो कौन थे? तो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अगर हम बात करते हैं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो पामर्स्टन थे। ब्रिटेन की महारानी कौन थी? विक्टोरिया थी। और भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। कंपनी का प्रधान सैनिक कौन था? एनिसन था। तो आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। पीसीएस के एग्जाम में, UPSC के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और आप यहीं पर कंफ्यूज होते हो।
आ सकता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। अब बात कर लेते हैं हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण पर। तो इसके आ जाते हैं दीर्घकालिक कारण आ जाते हैं कुछ कुछ आ जाते हैं इसके तात्कालिक कारण। दीर्घकालिक कारण की बात करें तो आपको ये सब लिखने हैं, राजनीतिक और प्रशासनिक कारण है, धार्मिक और सामाजिक कारण है, आर्थिक कारण है, सैनिक कारण, अन्य अंग्रेजी नीति। अगर आप मेंस में लिख रहे हो ना तो भी आपको ये हेल्पफुल है, ठीक है। राजनीतिक और प्रशासनिक कारण की हम बात करते हैं अब। तो राजनीतिक और प्रशासनिक कारण में क्या आता है? राजनीतिक और प्रशासनिक कारण में आता है वेलेजली की सहायक संधि, लॉर्ड जो डलहौजी था उसकी राज्य हड़प नीति, मुगलों के प्रति अंग्रेजों का व्यवहार, पेशवा के प्रति अंग्रेजों का व्यवहार, अवध के साथ व्यवहार, जमींदारों के प्रति व्यवहार और जो अवध के साथ व्यवहार कैसा था, जमींदारों के अन्य प्रशासनिक नीतियाँ। देखिए ये एक छोटा सा क्या बनाया है, ये हमने जो है जो भारत का नक्शा बनाया है। तो इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तंजोर है, ठीक है, ये यहाँ पे सतारा हो जाता है, मैसूर, पेशवा, ये दिखाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाया गया है कि कौन सा जो है कहाँ पर है, कहाँ का जहाँ पर ये सब पे क्या हुई थी, यहाँ क्रांति हुई थी। क्योंकि आगे बात करते हैं हम जयपुर, जोधपुर, भरतपुर और जो ये बहेंदी, बूंदी सहायक संधि की इन्होंने अंग्रेजों के साथ। मुगलों के प्रति अंग्रेजों के व्यवहार में अगर हम बात करें तो दिल्ली का बादशाह बहादुर शाह, जो बहादुर शाह जफर था, उसके समय में ऑकलैंड ने खिल्लत देना, नजर लेना, दरबार लगाना, इन सब पर रोक लगा दी थी। किसने? ऑकलैंड थे अंग्रेज ने। ऑकलैंड एक अंग्रेज था। लॉर्ड एलनबरो ने सिक्कों पर से बादशाह का नाम हटा दिया। डलहौजी ने क्या करा, बादशाह को लाल किला छोड़कर कुतुब मीनार के पास रहने का आदेश दिया। लॉर्ड कैनिंग ने बादशाह का पद समाप्त कर दिया। तो यहीं से क्रांति शुरू हुई। लोगों के मन में क्या आ गई, घृणा आ गई अंग्रेजों के खिलाफ। पेशवा के प्रति देखिए कैसे, तो पेशवा जो थे ये क्या थे, मराठों के पीएम थे महाराष्ट्र के थे उस समय, ठीक है। कौन थे पेशवा? बाजीराव द्वितीय। आठ लाख वार्षिक इनको पेंशन मिलती थी। क्या होता है, इनको कानपुर के पास बिठूर में भेज दिया अंग्रेजों ने। और अठारह सौ तिरपन में क्या हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इनका इनका एक दत्तक पुत्र था जिसका नाम था धोंडू पंत, जिसको नाना साहब के नाम से आप जानते हो। डलहौजी ने क्या कहा, अब दत्तक पुत्र पर रोक लगा दी कि दत्तक पुत्र को जो है राजा नहीं बनने दिया जाएगा। नाना साहब ने इस बात का विद्रोह किया, ठीक है। तो यहीं से क्रांति शुरू होती है। अवध के साथ हम बात करते हैं तो अवध अठारह सौ एक में सहायक संधि से अंग्रेजों से जुड़ा। अठारह सौ छप्पन में क्या हुआ, अवध पर कुशासन का आरोप लगाकर अवध को हड़प लिया अंग्रेजों ने और इसको कमिश्नरी क्षेत्र बनाया। और यहाँ का जो कमिश्नर था वो हेनरी लॉरेंस को बनाया। अवध का नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। वाजिद अली शाह की बेगम कौन थी? बेगम हजरत महल। अब जमींदारों के प्रति देखते हैं कैसे विद्रोह हुआ। बम्बई क्षेत्र के जमींदार नाराज थे एक एक्ट से, क्योंकि अंग्रेजों ने एक एक्ट लाया था। कौन सा? लॉर्ड डलहौजी ने एक एक्ट लाया इनाम कमीशन के नाम से, ठीक है, इनाम कमीशन के नाम से। और इमा जो इनाम कमीशन है वो उसमें क्या होता था, सभी जमींदारी की जाँच होती थी, ठीक है। और इसमें जो है बीस हज़ार जागीर उन्होंने जब्त कर ली थी। अब जमींदारों ने क्या किया, जमींदारों ने जो है रुष्ट होकर, जमींदारों ने रुष्ट होकर अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया। अन्य प्रशासनिक नीतियों की बात करें थे तो पद जो होते पद में बदलाव किया गया, उनकी भर्ती में बदलाव किया गया। अंग्रेजों को तो उन्होंने आगे बढ़ाया, अंग्रेजों ने तो उनकी पद में उन्नति की, अंग्रेजों ने तो जो अंग्रेज थे उनका वेतन बढ़ाया, अंग्रेजों को ही वरीयता दी जाती थी, लेकिन जो भारतीय होते थे ना तो उनका वेतन बढ़ाया जाता था ना उनके पद में उन्नति की जाती थी, तो भर्ती में भेदभाव होता था। तो यहीं से विद्रोह की शुरुआत धीरे धीरे होने लगती है। अब बात करते हैं हम आर्थिक कारण की। तो आर्थिक कारण में बात करते हैं अगर हम, तो भारत में प्रमुख आर्थिक क्रियाएं अगर बात करते हैं तो कृषि थी, उद्योग थे, निवेश, ठीक है, कृषि, उद्योग, निवेश और आ, क्या थे ये नौकरियाँ थी। अगर हम कृषि की बात करते हैं, कृषि के ऊपर लगान लगाया जाता, उस लगान को सख्ती से वसूलते थे कौन, अंग्रेज। अब लगान को वसूलने के लिए कई प्रणाली थी। प्रणालियों की बात करते हैं, पूछी जाती है आपसे, उनको हम कहते हैं भू राजस्व प्रणाली। तो कौन कौन सी थी, स्थायी बंदोबस्त, ये आगे आप डिटेल में पढ़ोगे। स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी और महालवाड़ी। स्थायी बंदोबस्त की बात करते हैं तो जमींदार भूमि, इसमें जो जमींदार होता था वही भूमि का स्वामी होता था, इसमें लगे, लगाने की जो दर थी वो स्थिर थी। रैयतवाड़ी की बात करते हैं तो इसमें किसान भूमि का स्वामी होता था, इसमें साहूकार पनपे, साहूकारों को ज़्यादा ब्याज मिलता था। महालवाड़ी की बात करते हैं तो लगान जो थे गाँव के मुखिया से वसूला जाता था इसमें, ठीक है। तो भू राजस्व प्रणाली थी जिनको अंग्रेजी ने लगान वसूलने के लिए लगाई थी। अब बात करते हैं कृषि का वाणिज्यकरण। तो इससे भी क्या हुआ, कृषकों का पतन हुआ वाणिज्यकरण से। क्यों? क्योंकि कपास, अफीम, रेशम, जूट, चाय, कॉफ़ी, नील की खेती से कृषकों का पतन हुआ। नील की खेती है, सब जानते हैं नील की खेती से क्या हो, होती थी, जो किसानों की जो ज़मीन होती थी, जो उसकी उपजाऊ होती थी, उपजाऊपन होता था ज़मीन में, वो ख़त्म हो जाता था उससे। तो नील की खेती किसान नहीं करना चाहते थे, इसका भी विद्रोह हुआ था। ये आप आगे पढ़ोगे जब जन आंदोलन होते हैं। इन खेती से क्या हुआ, अंग्रेजों को लाभ होता था क्योंकि नील जो है बहुत महँगा बिकता था यूरोपों में, ठीक है। और इससे क्या हुआ, जो भारतीय किसान थे उनको तो उनका तो पतन हुआ कृषकों का, और खेती से अंग्रेजों को लाभ हुआ। अगर हम देखें तो कर की जो दरें थी, जो ऐसी स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी, महालवाड़ी लगाए गए थे, तो करों की दरें अधिक थी और कर की जो सख्ती, जो बहुत सख्ती से वसूली करते थे अंग्रेज, जिससे कृषकों का पतन होता गया और बेरोजगारी बढ़ी और वह मजदूर बन गया। आगे बात करते हैं उद्योग की, तो कच्चे माल का निर्यात, तैयार माल का आयात। कच्चे माल का तो क्या होता था, निर्यात करते थे और तैयार माल का भी आयात करते थे। इससे क्या होता है, इससे उद्योगों का पतन होता है क्योंकि ब्रिटेन की वस्तुएँ सस्ती थी और वह मशीन से बनती थी ब्रिटेन में। भारतीय वस्तु पर क्या हुआ, कर लगा दिया गया, जिससे वस्तु बिकनी बंद हो गई। नौकरी की बात करते हैं तो वेतन में भेदभाव, जैसे मैंने आपको बताया अंग्रेजों को वरीयता दी जाती थी। अब बात करते हैं धार्मिक और सामाजिक तथा सैनिक कारण, ये सबसे मेन है, ठीक है।
अंग्रेज़ों की जो नीति थी वो थी एक सामाजिक सुधार की और एक धार्मिक हस्तक्षेप की नीति की। सामाजिक सुधार में अगर हम बात करते हैं तो कन्या वध पर इन्होंने रोक लगाया था। मतलब ऐसा नहीं था कि कुछ सारा अंग्रेज़ बुरा ही करते थे, कुछ उन्होंने अच्छा भी किया था, जैसे कन्यावध पर रोक लगाया था। किसने लगाया था? सत्रह सौ पचानवे में जॉन शोर ने। सती प्रथा का अंत किया था अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिक ने। दास प्रथा का अंत किया था अठारह सौ तिरालीस में एलन बरो ने। नर बलि का विरोध जो किया था और अंत किया था अठारह सौ चौवालीस में लॉर्ड हार्डिंग ने। विधवा विवाह और बाल विवाह का कानून जो था वो अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी ने। अंतर्जातीय विवाह को मान्यता दी, लेकिन लोग इसे स्वीकार नहीं कर पाए। अठारह सौ छह का जो कानून था धार्मिक हस्तक्षेप की नीति की बात करें तो यह था तिलक, माला और पगड़ी पर रोक लगा दी। हैट पहनने को कहा, जिसमें क्या होता था, हैट में आपको पता है हैट किससे बना होता है, इससे चमड़े और तुरे का पंख लगा होता है, ठीक है, इससे यहाँ पे होता है वेल्लोर का विद्रोह। अठारह सौ पचास में धार्मिक अयोग्यता का कानून आया, धर्म परिवर्तन करने पर संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा, ठीक है। जेल में स्वयं के बर्तन ले जाने पर रोक लगा दी गई। अंग्रेज़ ईसाई धर्म का समर्थन कर रहे थे। अठारह सौ तेरह चार्टर एक्ट से ईसाई मिशनरी को अनुमति हो गई। क्या अनुमति हो गई? कि ईसाई धर्म का प्रचार, बाइबल की शिक्षा, धर्म परिवर्तन के कार्य, अन्य धर्मों की बुराई करते थे ये लोग। सैनिक कारण की बात करें तो भर्ती, वेतन, पदोन्नति में असमानता हुई। अंग्रेज़ों का व्यवहार क्या था? बहुत बुरा था। अवध का विलय कर लिया उन्होंने अठारह सौ छप्पन में। अठारह सौ चौवन का डाक खाना अधिनियम, सैनिकों को मुफ़्त पत्राचार पर रोक लगा दी गई। धर्म भ्रष्ट करने का इन पर आरोप लगा। सैनिक विद्रोह हुआ। जैसे सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध आप जानते हो। अठारह सौ छह का वेल्लोर का विद्रोह होता है। चौबीस सैनिकों को इसमें फांसी दे दी गई थी। अठारह सौ चौबीस में क्या होता है? बर्मा जाने के लिए विरुद्ध के लिए इन्होंने अठारह सौ चौबीस में बर्मा जाने के लिए विद्रोह किया था। डलहौजी के कार्यकाल में विद्रोह हुआ था। अफगान युद्ध में पराजय। ये सब क्या थे? ये सब जो थे सैनिक कारण थे, जिसके कारण क्या हुई? क्रांति आगे बढ़ी। तात्कालीन कारण की बात करें जो अक्सर जो है हर बुक में लिखा होता है, तो तात्कालिक कारण क्या था? देखिए इसमें क्या हुआ था, सेना में जो ब्राउन ब्रेस होती है, ब्राउन ब्रेस जो एक बंदूक होती है, ठीक है, उसकी जगह एनफील्ड राइफल का प्रयोग किया गया, ठीक है। तो जो ये इस राइफल को क्या होता था, जो एनफील्ड राइफल थी, इसकी वजह से क्रांति हुई थी। क्यों? इस राइफल के खोरे में गाय और सुअर की चर्बी का क्या होता है, प्रयोग होता है। तो गाय और सुअर की चर्बी का जब इस राइफल में प्रयोग होता है तो जो जब ये जिसमें कारतूस वगैरह का होता है तो वो अपने मुँह से खींच कर कुछ डालते थे। अब जो हिंदू लोग हैं, जो उसमें ब्राह्मण लोग हैं, तो वे गाय और सुअर की जब चर्बी का इसमें प्रयोग हो रहा है तो वो मुँह से नहीं खींच सकते। इस वजह से उन्होंने इस क्रांति ने जन्म लिया, क्योंकि जो कारतूस है वो बुलिच शस्त्रागार में बनती थी। इसको दमदम, अम्बोला, शामकोट में प्रायोगिक तौर पर प्रयोग करना था। ये पूछे जाते हैं कि जो ये कारतूस थी एनफील्ड राइफल्स, इसको प्रायोगिक तौर पर कहाँ प्रयोग करना था, तो दमदम, अम्बाला और शामकोट में।
आगे हम देखते हैं, अब देखिए मैप में क्या दिखा रहा है कि यहाँ पे दमदम दिखा रहा है जो बंगाल में है, ये बहरामपुर, ये बैरकपुर, ठीक है। चौंतीसवीं जो B N I Bengal native infantry regiment, B N I का मतलब ये है, ठीक है। इसमें एक सिपाही था मंगल पांडे। मंगल पांडे पूछा जाता है कौन सी रेजिमेंट का सिपाही था, तो चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री रेजिमेंट का सिपाही था मंगल पांडे। तो उसका जन्म कहाँ हुआ था? ये एक पैदल सैनिक था, ठीक है। यूपी उत्तर प्रदेश के बलिया जिला नगोवा गांव में अठारह सौ सत्ताईस में ये पूछा जाता है कि मंगल पांडे का जन्म उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में हुआ था, तो बलिया में हुआ था, ये आपको याद रखना है। उनतीस मार्च को मंगल पांडे ने सार्जेंट जो ह्यूसन था उसको और लेफ्टिनेंट बाग पर गोली चला दी। किस किस पर गोली चलाई थी? सार्जेंट ह्यूसन पर और लेफ्टिनेंट बाग पर। लेफ्टिनेंट बाग की क्या हो गई? मृत्यु हो गई इसमें। शेख पलटू की मदद से मंगल पांडे को गिरफ्तार कर लिया गया। पूछा जा सकता है मंगल पांडे को किसकी सहायता से गिरफ्तार किया गया, तो शेख पलटू की मदद से। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई। डेट याद रखनी है, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। चौंतीसवीं B N I Bengal native infantry regiment को भंग कर दी गई। और चौबीस अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की सेना के नब्बे सिपाहियों ने चर्बी के कारतूस का इस्तेमाल करने से अब मना कर दिया। बात करते हैं नौ मई अठारह सौ सत्तावन, पिचासी सैनिकों को दस वर्ष का कारावास हुआ। दस मई अठारह सौ सत्तावन जो बहुत ही महत्वपूर्ण डेट है, उसमें कब होती है? दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में क्रांति हो गई, सभी सैनिकों को मुक्त कराते हैं ये। ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को सैनिक मेरठ से दिल्ली पहुंचते हैं। बारह मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर कब्जा हो गया भारतीय सैनिकों का। बख्त खान सैनिकों का नेतृत्व करता है, वास्तविक नेतृत्व करता है इसको ही कहते हैं। बहादुर शाह जफर दिल्ली में पुनः बादशाह बनाया गया, दिल्ली का इसने नेतृत्व किया। भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। पंजाब, कश्मीर, जींद सेनाएं अंग्रेजों को मदद को आती है, अंग्रेजों की मदद के लिए निकोलसन इसमें मारा जाता है, याद रखना है आपको। हडसन की बात करते हैं अगर हम, तो विद्रोह को कुचलने में इसको सफलता मिली। दोबारा से दिल्ली अंग्रेजों के कब्जे में आ गई, क्योंकि हडसन ने क्या है, विद्रोह को कुचला जो क्रांति हो रही थी। बहादुर शाह जफर ने हुमायूं के मकबरे में शरण ली भागकर। मिर्जा इलाही जफर का जो रिश्तेदार था बहादुर शाह जफर का, उसने उसे धोखा दिया। बहादुर शाह जफर को हडसन ने गिरफ्तार कर लेता है और इनकी जो इनको रंगून, ये पूछा जाता है, इनको रंगून बर्मा निर्वासित कर देता है। साथ ही इनकी बेगम जो उनकी जीनत महल है उसको वहाँ भी इसको भी मतलब इनके साथ ही बर्मा में निर्वासित कर देता है। हडसन ने जफर के दो पुत्र थे, मिर्जा मुगल और मिर्जा खिज्र सुल्तान, और उसके पोते मिर्जा अबूकब को गोली मरवा दी। अब आ जाता है आपका ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो कानपुर में होती है। कानपुर में नेतृत्व किसने किया है? नाना साहब ने। आपको याद रखना है कि जहाँ जहाँ क्रांति हुई थी, कानपुर में हुई थी, झांसी में हुई थी, लखनऊ में हुई थी, तो वहाँ नेतृत्व करता कौन था? तो जैसे कानपुर की बात करें, वहाँ इस क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो नाना साहब ने किया।
पाँच जून अठारह सत्तावन को कानपुर में क्या होती है? क्रांति होती है। नेतृत्वकर्ता कौन थे? नाना साहब और तात्या टोपे और अजीमुल्ला खां। जो नाना साहब मैंने बताया धोंडोपंत इनका नाम है, तात्या टोपे का नाम पूछा जाता है, रामचंद्र पांडुरंग इनका श्री राम। अंग्रेज़ जनरल था एक वहीडर, किलेबंदी करता है ये। सभी सैनिक किले पर हमला करते हैं और क्रांतिकारी की क्या हो जाती है? विजय होती है भारतीयों की। कानपुर में भारतीय सैनिकों का कब्जा हो जाता है और नाना साहब पेशवा पद धारण करते हैं। जो अंग्रेज़ वहीडर था वो आत्मसमर्पण कर देता है। अब कानपुर में विद्रोह को दबाने के लिए कौन कौन आता है? हैकलॉक और नील आते हैं। असफल हो जाते हैं लेकिन ये अंग्रेज़ों को अब इलाहाबाद भेजा जाता है। इलाहाबाद में क्या होता है? आपातकालीन कैंप कार्यालय में, आपातकाल कैंप कार्यालय में भेजा जाता है अंग्रेज़ों को। जब ये अंग्रेज़ नाव में बैठाकर, नाव में बैठकर सत्ती चौरा घाट से गुजर रहे थे, घटना आपको याद रखनी है। जब ये ना जब ये अंग्रेज़ को मतलब जब भारतीय अंग्रेज़ को इलाहाबाद भेजते हैं तो जब ये अंग्रेज़ नाव में बैठकर सत्ती चौरा घाट से गुजर रहे थे, चौबीस नाव थी, तो चौबीस नाव में अंग्रेज़ इलाहाबाद जा रहे थे। क्रांतिकारी हमला होता है अंग्रेज़ों पर, अनेक अंग्रेज़ इसमें क्या होते हैं? मारे जाते हैं। और हर्ट स्टेट ने नाना साहब को निर्दोष बताया। उसी नाव दल में एक महिला थी हर्ट स्टेट, ये आपको याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि। अब आती है एक बीबी घाट की घटना। तो जो बचे हुए अंग्रेज़ों को शरण हुसैनी खानुम को संरक्षण के लिए तैनात किया गया। बीमारी से मारे गए थे जो बचे हुए अंग्रेज़ थे। अनेक गुप्त आदेश से इन अंग्रेज़ों को भी मार दिया गया था। कैंपबेल अपनी सेना के साथ कानपुर आ रहा था और ये कानपुर के विद्रोह का दमन करता है। कौन है कैंपबेल? कानपुर को अंग्रेज़ फिर से अपने अधिकार में ले लेते हैं। नाना साहब कहाँ चले जाते हैं? नेपाल चले जाते हैं अब, क्योंकि कानपुर को तो फिर से अंग्रेज़ ने अपने अधिकार में ले लिया। अब नाना साहब नेपाल चले गए। तात्या टोपे झांसी की रानी से जाकर मिलते हैं। झांसी में भी विद्रोह होता है। तात्या टोपे को मारवाड़ी राजा मान सिंह पकड़वाते हैं और अंग्रेज़ तात्या टोपे को फांसी दे देते हैं। अब आ जाती है अठारह सौ सत्तावन क्रांति जो लखनऊ में हुई, ठीक है, अवध में, लखनऊ के अवध में होती है जो चार जून अठारह सौ सत्तावन को लखनऊ क्रांति होती है। चार जून अठारह सौ सत्तावन को नेतृत्वकर्ता कौन थी यहाँ पे? बेगम हजरत महल, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, जिसको मोहम्मद खातून महक परी के नाम से भी जाना जाता है। इनका पुत्र था बिरजिस कादिर, लखनऊ को नवाब बना दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे क्रांति शुरू होती है इसी बात से। बात करते हैं रहीमी, जो महिला सैनिकों को प्रशिक्षण देती थी, एक महिला थी रहीमी। हैदरी बाई एक तवायफ थी, अंग्रेज़ों की गुप्त सूचनाएँ लाती थी, ठीक है। अंग्रेज़ों की गुप्त सूचनाएँ लाने वाली कौन थी? हैदरी बाई। और रहीमी एक महिला सैनिकों को प्रशिक्षण देती थी। कमिश्नर हेनरी लॉरेंस मारा जाता है और उसके साथ ही जो थी ब्रिगेडियर इंग्लिश भाग जाता है। अंग्रेज़ रेजिडेंस जो रेजिडेंसी होती है उसमें शरण देते हैं और रेजिडेंसी को क्रांतिकारी सैनिक घेर लेते हैं। अंग्रेज़ अधिकारी जो होते हैं हैवलॉक, आउट्रम, ये सब आते हैं अंग्रेज़ों की मदद के लिए। कौन कौन से अधिकारी आते हैं? हैवलॉक और आउट्रम। ये खुद रेजिडेंसी में ही फंस जाते हैं। अब कैंपबेल, नील, हडसन एक बड़ी रेजिमेंट लेकर लखनऊ पहुँचते हैं और कहाँ करते हैं? आलमबाग पर अपना डेरा डालते हैं।
अब बात करते हैं आउटर में एक नक्शा बनाता है अब, और रेजिडेंसी में प्रवेश किस तरह से करना है, और उस हेनरी थॉमस और कैवलॉक और कन्नौजी लाल द्वारा नक्शा कैंपबेल तक जाता है। अभी कैंपबेल क्या होता है, रेजिडेंसी में पहुंचकर चारों तरफ़ त्राही त्राही मचा देता है और लखनऊ का विद्रोह दबा दिया जाता है। बेगम हजरत महल नेपाल चली जाती है, जैसे नाना साहब भी नेपाल चले गए थे, वहीं इनकी मृत्यु जाती है और काठमांडू के पास ही इनकी कब्र है। ये पूछा जाता है कि इनकी कब्र कहाँ है, तो काठमांडू के पास। अब आ जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो झांसी में हुई थी। तो झांसी में नेतृत्व करता कौन था, तो ये यहाँ थी रानी लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था, वाराणसी में हुआ था। इनके पिता मोरोपंत तांबे थे, बाजीराव द्वितीय पेशवा के सेवक थे ये। रानी लक्ष्मीबाई का बचपन का नाम मणिकर्णिका और मनु था। इनको मणिकर्णिका कहते थे, वैसे इनका बचपन का नाम मनु था। बचपन इनका बिठूर में भी था, इनको बहन परी के नाम से भी जाना जाता है और महक परी कहते हैं किसको, बेगम हजरत महल को। इनका विवाह झांसी के राजा राजा गंगाधर राव से होता है। राजा गंगाधर राव की मृत्यु जाती है अठारह सौ तिरपन में। इनका दत्तक पुत्र है एक दामोदर राव, जो इसे गोद लेते हैं। पाँच जून अठारह सत्तावन को झांसी में क्रांति शुरू होती है। नेतृत्वकर्ता कौन है, रानी लक्ष्मीबाई। महिलाओं के दल का नेतृत्व करती है झलकारी बाई। झलकारी बाई कहते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई की शक्ल से मिलती जुलती थी और ये अंग्रेज को धोखा भी दे देती है लास्ट में। बात करते हैं अंग्रेजों का नेतृत्व कौन कर रहा था झांसी में, तो जनरल ह्यूरोज कर रहा था। अंग्रेज किले में प्रवेश करते हैं। झांसी की रानी झलकारी बाई की मदद से किले से निकलती है। कालपी पहुँचते हैं। यहाँ तात्या टोपे से रानी लक्ष्मीबाई मिलती है। दोनों ग्वालियर पहुँचते हैं। ग्वालियर का राजा सिंधिया होता है, अंग्रेजों का ये स्वामी भक्त था। ठीक है, ग्वालियर में क्या होता है, सेना विद्रोह करती है। ग्वालियर पर रानी लक्ष्मीबाई का क्या हो जाता है, कब्जा हो जाता है। ठीक है, ग्वालियर पर रानी लक्ष्मीबाई का कब्जा हो जाता है। ग्वालियर के पास कोंटा में अंग्रेजों और रानी लक्ष्मीबाई में युद्ध होता है, जिसमें क्या होता है, सत्रह जून अठारह सौ अट्ठावन को रानी लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हो जाती है। तात्या टोपे जो है नेपाल चले जाते हैं यहाँ से। अब आ जाता है जगदीशपुर, बिहार में बाबू कुंवर सिंह। ठीक है, तो यहाँ पे जो जगदीशपुर में जब क्रांति होती है तो यहाँ पे जो नेतृत्वकर्ता कौन थे, यहाँ पे नेतृत्वकर्ता जो थे वो बाबू कुंवर सिंह थे। अस्सी वर्ष के है ये, ये जमींदार है। ठीक है, कैप्टन डनवर आता है, पराजित मारा जाता है। विसेंट आयर की सेना आरा पर हमला करती है। यहाँ पर बाबू कुंवर सिंह आरा से निकलने में सफल हो जाते हैं। कालपी में तात्या टोपे से मिलते हैं, कानपुर में संग्राम में शामिल होते हैं और विजयी भी होते हैं। लखनऊ में बेगम हजरत महल से मिलते हैं। आजमगढ़ की जिम्मेदारी इन्होंने कुंवर सिंह को सौंप दी थी। आजमगढ़ के आजमगढ़ के तीन जो मैदान में, तीन तसेलिया के मैदान में कर्नल मिलमैन को हराते हैं ये। कुंवर सिंह जो है जगदीशपुर की तरफ बढ़ते हैं। उसी समय गंगा नदी के किनारे डगलस की सेना से लड़ाई होती है। इनके कुंवर के हाथ में गोली रखते हैं। जगदीशपुर में ली ग्रांट के नेतृत्व में युद्ध होता है। कुंवर सिंह यहाँ पे मारे जाते हैं। अब आ जाती है बात कि अट्ठारह सत्तावन क्रांति के जो नेतृत्व करता था, ये मैंने एक मैप के थ्रू लर्न किया है जिससे पता चल जाए जो जो क्रांति हुई थी वो कहाँ कहाँ और कैसे कैसे हुई थी। ठीक है, थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। देखिए हम यहाँ पे देखते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे दिल्ली कराया, ठीक है, तो दिल्ली जो थी यहाँ पे ग्यारह मई को हुआ है बहादुर शाह जफर जफर में बारह मई को कब्जा हो जाता है। मेरठ की बात करें तो दस मई अट्ठारह सत्तावन को क्रांति होती है कदम सिंह के उसमें, ठीक है। लखनऊ की बात करें तो बेगम हजरत महल, कानपुर पाँच जून अठारह सौ सत्तावन नाना साहब तात्या टोपे में होते हैं। झांसी पाँच जून अठारह सौ सत्तावन रानी लक्ष्मीबाई दमन किसने किया? हीरोज ने किया। बैरकपुर में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन मंगल पांडे में। पटना की बात करें पीर अली, जगदीशपुर की बात करें तो बाबू कुंवर सिंह, दमन किसने किया? टेलर आयर ने, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे दमन कानपुर लखनऊ में किसने किया? कैंपबेल ने किया। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे लखनऊ की जो क्रांति कब हुई थी, उसका नेतृत्वकर्ता कौन था और वहाँ पे जो है दमन किस अंग्रेज ने किया, तो आपको इसलिए याद रखना है। जैसे दिल्ली की बात करते हैं तो दमन हडसन ने किया था। इलाहाबाद की बात करते हैं तो दमन किसने किया? कर्नल नील ने, लियाकत अली का था यहाँ पर। फैजाबाद की बात करते हैं तो मौलवी अहमद अहमदुल्ला शाह जिहाद के नाम पर एक लोगों को एकजुट इन्होंने किया था यहाँ पे, ठीक है। दमन किसने किया? कर्नल नील ने किया। बरेली की बात करते हैं तो बखत खान ने, जो खान बहादुर खान है, दिल्ली के वास्तविक नेतृत्वकर्ता को कहते हैं। असम की बात करें तो दीवान मनीराम ने कर्णेश्वर को राजा घोषित किया था। उड़ीसा की बात करें संबलपुर में जो सुरेंद्र शाही, उज्ज्वल शाही, इस तरह से, ठीक है। गोरखपुर में गजाधर सिंह ने, मथुरा में देवी सिंह ने, रामगढ़ में रानी अवंतीबाई ने किया। तो ये इसलिए मैंने मैप के थ्रू किया है ताकि आपको अच्छे से लर्न हो जाए। आप देख सकते हो इसको एंड आप स्क्रीन शॉट भी इसका ले सकते हो। आपको भी इस तरह से मैप से क्या होता है, जब लास्ट टाइम हम रिवीजन करते हैं तो हमें मोटा मोटा सब देख लेते हैं कि कहाँ पे क्या हुआ था। तो ये अट्ठारह सौ सत्तावन क्रांति के सारे क्या जाते हैं, नेतृत्व करता जाते हैं। अब बात करते हैं अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसकी असफलता के क्या कारण थे। लोग कहते हैं कि अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी असफल हो गई थी, बट ये असफल होते हुए भी एक सफल थी, क्योंकि यहीं से लोगों के मन में एक जो है चेतना जागी आज़ाद होने की, यहीं से क्रांति स्टार्ट हुई। तो फिर यहीं से हमारे देश के आज़ाद होने की जो है एक जो प्लानिंग कहते हैं, शुरुआत कहते हैं, वो यहीं से हुई थी। तो असफल होते हुए भी इसे सफल कहा जाता है। देखिए असफलता के अगर हम कारण पर बात करते हैं तो इसके कारण थे नेतृत्व, संगठन, सहभागिता, संसाधन, परिस्थितियाँ, उद्देश्य और विस्तार। नेतृत्व की बात करते हैं तो केंद्रीय नेतृत्व और क्षेत्रीय नेतृत्व था। जैसे केंद्रीय नेतृत्व की बात करते हैं तो जो बहादुर शाह जफर था, ठीक है ना, बहादुर शाह जफर, इनके विपरीत लॉर्ड कैनिंग, जो बहादुर शाह जफर थे वो अस्सी वर्ष के हो चुके थे। अब अस्सी वर्ष का तो बूढ़ा ही होगा ना कोई, तो इनके विपरीत लॉर्ड कैनिंग जो अंग्रेजी से लड़ने के लिए आया था वो सौ वर्ष में तैयार संगठन का गवर्नर जनरल था। सौ वर्ष का नहीं था ये, सौ साल में जो उन्होंने एक संगठन तैयार किया था उसका नेतृत्व करता था लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। और क्षेत्रीय नेतृत्व की बात करें तो अलग अलग रणनीति थी, एकजुटता नहीं देखी गई। मतलब ये था कि झांसी में अगर विद्रोह हो रहा है तो वो अपनी अलग अलग रणनीति बना रहे हैं, और बिहार में हो रहा है तो वो अलग रणनीति बना रहे हैं, लखनऊ में हो रहा है तो अलग रणनीति। सबने मिलकर एक रणनीति नहीं बनाई, सबने अपनी सेना को इकट्ठा नहीं किया सब राज्यों ने कि हम मिलके करेंगे, सबने अपनी अलग अलग रणनीति बनाई। इस वजह से क्या हुआ, ये असफलता हुई मिली और सब अंग्रेज क्या हो रहे थे, एकजुट थे वे, इस वजह से उनको सफलता मिल गई थी। संगठन की बात करते हैं तो जो संगठन कमजोर था, इनके विपरीत अंग्रेजों का संगठन जो है दस वर्ष में तैयार किया गया था।
आप सौ वर्ष भी कर सकते हो कि सौ वर्ष, ये दस वर्ष भी है, सौ वर्ष नहीं है, सॉरी, ठीक है, दस वर्ष कर लेना आप इसको। सहभागिता की बात करते हैं तो समर्थन सभी का था, तटस्थता, जैसे जमींदार, शिक्षित वर्ग के लोग, व्यापारी किसी की तरफ़ से नहीं थे। मतलब इसमें जो जमींदार, शिक्षित वर्ग के लोग, व्यापारी ने साथ नहीं दिया, ये ना तो ये अंग्रेज़ों की तरफ़ थे, ना ये भारतीयों की तरफ़ थे अपनी तरफ़, ठीक है। तो सभी को जोड़ा नहीं जा सकता। कुछ लोगों ने अंग्रेज़ों के प्रति स्वामी भक्ति दिखाई, जैसे पटियाला के ग्वालियर, नेपाल, कश्मीर और भोपाल के लोगों ने। परिस्थिति की बात करें अगर हम पहले संसाधन आ जाते हैं। संसाधन में अगर हम देखें तो भारत जो था उसके संसाधन सीमित थे, हथियार उसके पास पारंपरिक हथियार तलवार, बार, बंदूक के बहुत कम थी। अन्य संसाधन की बात करें तो डाक, तार, रेलवे अंग्रेज़ के पास थे। परिस्थिति की बात करते हैं तो भारत परिस्थितियाँ प्रतिकूल थी, अंग्रेज़ों के पास अनुकूल थी, जैसे नौसेना भी थी इनके पास। अंग्रेज़ी जो थे अनुकूल थे, जैसे इनके कीमिया से युद्ध अफीम जीत गए थे और चीन से भी, तो उनके पास वहाँ से हथियार भी आते रहते थे, उनके पास आ, सारी जो है परिस्थितियाँ अनुकूल थी। विस्तार की बात करते हैं तो एक आदर्श उद्देश्य की कमी थी भारतीयों के पास, जैसे एकात्मकता का भाव था। नाना साहब पेंशन पेशवा के लिए बने थे, इनकी पेंशन आती थी पेशवा के लिए। झांसी की बात करें तो दत्तक पुत्र को उत्तराधिकारी के लिए, बाबू कुंवर सिंह जमींदारी के मामले में उद्देश्य जो अंग्रेज़ों का लेकिन उद्देश्य क्या था, एकात्मकता, क्रांति का दमन करना था अंग्रेज़ों को। लेकिन जो और ये भारतीय थे, इनका क्या था, इनको झांसी को सिर्फ़ दत्तक पुत्र के लिए बनी थी कि इनको ये था कि अपने दत्तक पुत्र को हमें झांसी में बैठाना है, राजा बनाना है, बाबू कुंवर सिंह को जमींदारी के लिए। लेकिन अंग्रेज़ों को उद्देश्य सिर्फ़ एक था कि हमें इस क्रांति का दमन करना है, ठीक है। तो विस्तार की बात करते हैं, संपूर्ण भारत में विस्तार नहीं हो पाया, सीमित रहा। उत्तर भारत में सर्वाधिक इसका प्रभाव देखा जा सकता है, नियत समय से पहले ये प्रारंभ हो चुका था। अब देखते हैं अब अट्ठारह सौ जो सत्तावन की क्रांति के परिणाम क्या क्या थे। तो भारत शासन अधिनियम अट्ठारह सौ अट्ठावन विक्टोरिया का घोषणा पत्र आता है, जिसको भारत का मैग्ना कार्टा कहते हैं। भारत का गवर्नर जनरल, अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ने इस घोषणा पत्र को मिंटो पार्क इलाहाबाद में पढ़ा। पूछा जाता है कौन से पार्क में पढ़ा था। कंपनी का शासन समाप्त करने को कहा और भारत का शासन ब्रिटिश क्राउन के पास चला गया। अब कंपनी का शासन खत्म हो गया था, मेन चीज यही थी। भारत का शासन किसके पास चला गया था? ब्रिटिश क्राउन के पास। भारत का जो गवर्नर जनरल था वायसराय कहा जाने लगा। भारत शासन अधिनियम अट्ठारह सौ अट्ठावन के तहत भारत का गवर्नर जनरल वायसराय कहा जाने लगा। लॉर्ड कैनिंग जो अंतिम था भारत का गवर्नर जनरल, भारत का प्रथम वायसराय नियुक्त किया गया। भारत सचिव की बात करते हैं तो ब्रिटिश संसद के मंत्रिमंडल का सदस्य का पद बनाया गया। भारत सचिव की सहायता के लिए एक परिषद बनाई गई, पंद्रह सदस्य की, आठ सदस्य ब्रिटिश क्राउन द्वारा मनोनीत थे, सात सदस्य कंपनी के पूर्व डायरेक्टर द्वारा मनोनीत थे और दस सदस्य जो थे भारत में कार्य करने का अनुभव था जिनके पास। कंपनी और देशी राज्यों के साथ की गई संधियां मान्य होगी। गोद निषेध प्रथा समाप्त कर दी गई। अब साम्राज्य विस्तार नहीं किया जाएगा, देशी राज्यों के साथ सम्मानजनक व्यवहार किया जाएगा। सेना का पुनर्गठन किया। भारतीय अंग्रेज़ अनुपात को बदलकर जैसे पहले पाँच अनुपात एक था, फिर उनको दो अनुपात एक किया। किसी भी क्षेत्रीय जातीय धर्म रेजिमेंट बनाई गई क्षेत्रों से भर्ती होगी अब, ठीक है। दूरगामी परिणाम जैसे धार्मिक और सामाजिक बांटो राज करो की नीति थी। आर्थिक की बात करें तो भारत में ब्रिटेन की पूंजी के निवेश पर ध्यान दिया गया। निर्यात कपास, जूट, कॉफी, चाय तैयार माल का आयात हुआ, उद्योगों का पतन किया गया। अट्ठारह सत्तावन क्रांति के कुछ सकारात्मक प्रभाव भी थे, जैसे भारत की आंतरिक दशा को सुधारने का प्रयास किया गया, भौतिक उन्नति के लिए प्रयास किए गए, भारत शासन में भारतीयों की सहभागिता के रास्ते खुले, राष्ट्रीय भावना ने भी जन्म लिया, राष्ट्रवाद का जन्म हुआ, कांग्रेस की स्थापना ने पुस्तकें, गीत, लोकगीत अठारह सत्तावन की क्रांति में लिखे गए, भारत में संवैधानिक विकास का शुरुआत हुआ। तो नकारात्मक प्रभाव भी थे, लेकिन इसके कुछ सकारात्मक प्रभाव भी थे। तो यहाँ पे क्या हो जाती है आपकी अट्ठारह सत्तावन की क्रांति हो जाती है यहाँ पे आपकी ये कंप्लीट। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ से वीडियो को पॉज करना है। वीडियो को पॉज करने के बाद आपको नोट्स बनाने हैं एंड वीडियो को देख के समझना है। उसके बाद आपको उसको लर्न करना है एंड यहाँ से आपको जो आपको घटना चक्र के क्वेश्चन देखने हैं, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो घटना चक्र में थोड़ा सा आपको दिया रखता है वो नोट्स पढ़ना है एंड उसके बाद आपको पी वाई क्यू सब लगाने हैं। घटना चक्र से आपको फ़ायदा हो जाता है, आपको पता चल जाता है कि जैसे अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हमने पढ़ी है उससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे कैसे बन रही है। तो आपको क्वेश्चन का जब आइडिया हो जाता है तो आपको पता चल जाता है कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है जो मुझे पढ़नी है। ठीक है, तो पढ़ने का तरीका यही होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे हिस्ट्री का, या फिर यूपीजी के भी मैंने स्टार्ट कर दिया, यूपीजी के की मैं वीडियो आपको बना दिया करूँगी। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।